नवस्कार में विशवानी बिहारी ने उसमें आपका स्वागत है खबरों के और बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर आज है सावन माह की तीसरी सुमवारी सरकार के विशेस पहल लड़कियां कर सकेंगी यहां मुफ्त पढ़ाई क्या इंडिये में सब कुस ठीक है ग्रिमंत्री ने दिया जवाब आज है बावु देव की नंदन खत्री जी की पुन्यती थी आज खेला जाएगा भारत बनाओं वेस्ट इंडीज दूसरा T20 मुकामला अब चलिए बढ़ते हैं शाम तकी बड़ी ख़वरों के और विस्तार से आज है बावु देव की नंदन खत्री जी की पुन्यती थी आज देव की नंदन खत्री जी की पुन्यती थी है आपको बता दी कि एक प्रचलित टीवी शो चंद्रकांता जिसमें अखिलेंद्र मिश्रा ने क्रूर सींग का रोल किया था, ये भी बिहार के ही हैं, ये धाड़ावाहे के देवकी नंदन खत्री जी द्वारा लिखी उपन्यास चंद्रकांता पर ही आधारित थी, हिंदी भाश्यों के पर चार के बीच लोग प्रिये बनाया, जितने हिंदी पाठक उन्होंने उत्पन किये, उतने किसी और ग्रंत कार्णी नहीं। वरत करनी का अलगलग फल मिलता है, जिस क्रम में सावन के सुमवार को वरत रख कर बाबा सुमेश्वर नाथ का जलाभिश्य करने वाले भगतों को अशोमेध यर्ग का भी फल मिलता है। जिनियरिंग की कोचिंग कराने की विवस्था में जुटी हुई है। जिनियरिंग की विवस्था में अपना पदभार संभाले है। इस से पूर्व वो जोर्णल ऑफिस हाजिपूर में कारेरत बताया जो आते हैं। जिनियरिंग की विवस्था में कल से छापे मारी चल रही थी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि सीविया या छापे मारी रेलवे माल भाड़ा में आनियमितता की मिली शिकायत के तहद की है। क्या इंटिये में सब कुछ ठीक है ग्रिमंत्री ने दिया जबा। लड़ेगी वहीं ग्यान भवन के अटल परिसर में पत्रकारों से बादचीत करते हुए भाजपा के राष्ट्री महामंत्री वो पाठी के मुख्याले प्रोहारी अरुन सी ने कहा कि 25 तक नितिश कुमार भिहार के मुख्य मंत्री रहेंगे। जुला धिकाड़ी ने जOW लगा कर दिया स्वाच्रिता सन्देश। वे जारो लगाया और साथ ही कच्रा भी उठाया ओदेश्य था कि अस्थापना दिवस पर जीले के लोगों को स्वक्ष्टा के प्रती जागरूप करना तथा श्यहर की साफसफाई के लिए लोगों को उनकी जिम्मेदारी से अफगत कराना जुनता दर्वार अस्थागित फर फर्यादियों की फर्याद नहीं सुन सके मालूम होगी मुख्यमंतरी हाली में कोरोना की चपेट में आ गये थे जिस वज़ा से हुआ आज ग्री विभाग, राजस्व भूमे सुधार विभाग, निगरानी विभाग, सामाने प्रश्रासन विभाग, मद्यनेश्रीद विभ एवं खान भूता तो विभाग से जुरे मामलों की सुनवाई नहीं कर सके और जनता दर्वार अस्थागित कर दिया गया, अब फर्यादियों को अगले सोगवार का इंतजार करना होगा, क्या फिर से बिहार में मौनसून हो रहा है मजबूत, बिहार में दक्षिन पशिम प्रियता को लेकर मौसम विभाग ने ताजा अपडेट जारी किया है, आईमजी के ताजा अपडेट के अनुसार बिहार में कमजोर पड़े मांसून ने एक वार फिर से मजबूत होने की उमीद जगाई है, मौसम विभाग ने प्रदेश में मंगलवार तक अच्छी बारि आज महीने की पहली तारिक पर पेट्रोलियम कमपनियों ने एलपीजी गैस उपभोगताओं को कीमत में कमी कर राहत दी है, हालांकि यह राहत कमर्सियल सिलिंडरों पर दी गई है, घरेलू गैस के दाम में कोई बदलाओ नहीं किया गया है, आपको बता दे कि आज से एलप पाच जीरो रुपे थी, मालूम हो की हर माह की पहली तारिक को पेट्रोलियम कमपनियों द्वारा तेल और एलपीजी की कीमतों में बदलाओ किया जाता है, सेहनी ने अपने कार्यकरताओं को दिया टिप्स, लालो नितिश्व के स्टाइल में करना होगा काम, वियाइपे मुकेश्व सहनी फिलाल जीले-जीले में घूम कर कार्यकरताओं और जनता से मुलाकात कर पाची को मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं, मालूम हो की हाल ही में वियाइपी के तीने निता भाजपा में शामिल हो गया थे जिसके बाद मुकेश्व सहनी अकेले पढ़ गया है इस बीच बिहार में अपनी पकड को मजबूत करने में जुटे सहनी अपने कार्यकरताओं को टिप्स दे रहे हैं, इसी करी में मुकेश्व सहनी ने कार्यकरताओं से कहा कि बिहार में अपनी पकड मजबूत कर राज़ का नित्रितों करनी के लिए लालू, नितीश और गामी लोग सबाचुना के लिए तैयारी में जो शोर से अभी से ही जुट गई है यही वज़ा है कि जद्यू के राष्ट्री अध्यक्ष लगातार सभी प्रकोस्ट्रों की बैठक बुला रहे हैं साथ ही बुथ हस्तर पर इसकी तैयारी में लगे हैं इसी करी में जद्यू ने अब चार जिलो में नया जिला ध्यक्ष भी न्यूक्ष किया है इसको लेकर जद्यू के परदेश अध्यक्ष उमेश को स्वाहा ने अधिसूचना जारी की है इस सूची के मुताविक पुरविच्वम पारन में मंजू देवी, वक्सर में अशोक सिं एको बिहार की रास्थानी पटना में आयुजित की गई थी, इस बैठक में भाजपा के राश्ट्री अध्यच जीपी नडड़ा और अमिच शाह सहित भाजपा के सातो मोर्जा के करीब 700 नेता और कारीकरता शामिल हुए, बीते दिन इस बैठक का समापन समारो हो था, इस पटना में संकल्प लिया कि 2024 में भी नरेंद्र मोदी ही बीजेबी के परधानमत्री पद के उमिदवार होंगे और 2024 के लोग सभाचुनाओ में नरेंद्र मोदी तीसरी बार परधानमत्री के तौर पर ताज पोशी के लिए मैदान में होंगे, इंटर हाई स्कूल के 11 और 2025 नियोजित सिक्षकों को किया गया सम्मानित। बिहार में मैट्रिक और इंटर के तीनों संकाय में प्रधम अस्थान पाने वाले 11 टॉपर्स और 2025 नियोजित सिक्षकों को बिहार माध्य में सिक्षक संग दोरा सम्मानित किया गया। सम्मानित किया गया है जो आईस, IPS, इंजिनियर और मेडिकल में च्वैनित हुए हैं। पहले टीटी मैच में 68 रनों से जीत के बाद भारत जीत के साथ अपनी बढ़त 2-0 से बढ़ाने की कोशिश करेगा। मेच को लाइव देख सकते हैं जिसके लिए आपको कोई भी शुल्क नहीं देना होगा। इसके साथ ही भारत की रिकवरी रेट 98.48 प्रतिश्वत हैं। चौबस घंटे में कोरोना से जानकवाने वालों की संख्या 24 है। वहीं बिहार की बात करें तो यहां बीते दिन जारी किये के पिछले 24 घंटों के आकड़ी का नुसार। कोरोना संक्रण के मामले में मामली कमी हुई है। जिसके बाद राजभर में कुल 290 कोरोना के नए मरीज मिले है। वहीं राजधानी पटना की बात करें तो यहां सबसे अधिक 14 नए मामले सामने आये है। बीते दिन हमारे दोरा पुछे के सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाह में कॉमेंट सेक्शन में लिक कर दिया था जिन्होंने पुछे के सवाल का जवाब दिया है। बिहार की तमाम खुवर के साथ अपडेट रेने के लिए देखते रहें बिहारी न्यूस और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दवाना ना भूलें। धन्यवाद।